सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 19 जनवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है कि अभी हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय लोक कला महोत्सव में स्वर्ण पदक जीता? तो आंसर होगा सुमित भाले। तो महाराष्ट्र के एक युवा लावणी कलाकार हैं ये सुमित भाले, जिन्होंने अभी दुबई में अंतर्राष्ट्रीय लोक कला महोत्सव में ये गोल्ड मेडल जीता है। वे महाराष्ट्र के फुलबाड़ी जिले के पाथरी के रहने वाले हैं। लावणी की बात करें, आप जानते हो ये महाराष्ट्र का एक पारंपरिक नृत्य है। ये पारंपरिक गीत और नृत्य का एक संयोजन है, कॉम्बिनेशन है, जो विशेष रूप से ढोलकी की थाप पर किया जाता है। तो याद रखोगे आप, अंतर्राष्ट्रीय लोक कला महोत्सव इसको जीत लिया या इसमें स्वर्ण पदक जीता सुमित भाले ने। बाकी आप जानते हो अभिनेत्री हैं हर्षाली मल्होत्रा। अभी महाराष्ट्र के गवर्नर ने ही बारहवां भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2022 इनको दिया था। सतीश अडिगा डॉक्टर सुभाष मुखर्जी पुरस्कार जीता, किसने दिया? आईसीएमआर ने। और जेसी चौधरी इंपॉर्टेंट नाम है। अभी न्यूमेरोलॉजी यानी कि अंक ज्योतिषी में पहला गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड इन्होंने जीता था, तो ये ध्यान रखोगे। पढ़ते आगे। अच्छा बताइए, जनवरी 2022 में प्रसिद्ध नर्तक पंडित बिरजू महाराज का निधन हो गया, वो किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित थे? तो आंसर होगा कथक। तो पंडित बिरजू महाराज, इनका जन्म कहां पे हुआ था? लखनऊ में हुआ था। कब? 4 फरवरी 1938 में, 1938 में। और ये पंडित जी या महाराज जी के नाम से मशहूर थे। तो इनका संबंध था कथक शास्त्रीय नृत्य से। उन्हें याद रखना 1986 में देश का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान, जिसे आप कहते हो पद्म विभूषण, उससे भी सम्मानित किया गया था। और ये बिरजू महाराज कथक नर्तकों के महाराज परिवार के वंशज थे, जिसमें उनके दो चाचा शंभू महाराज और लच्छू महाराज और उनके पिता और गुरु अच्चन महाराज शामिल हैं। और आपको बता दूं 2021 में इनके जीवन पर एक बुक भी लिखी गई थी जिसका नाम था नृत्य सम्राट पंडित बिरजू महाराज। तो प्रश्न यहां से भी फॉर्म हो सकता है आपके एग्जाम में कि इस बुक को किसने लिखा था, तो उनके ही एक शिष्य थे नंद किशोर कपोटे, उन्होंने लिखा था। अच्छा, ये कथक है, ये कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है, क्लासिकल डांस है, तो उत्तर भारत का है। देखो मैं आपको सारे बताता हूँ। भारत के शास्त्रीय नृत्यों की बात करें तो टोटल कितने होते हैं, पहले तो ये याद रखो 8 होते हैं। पहला तो कथक हो गया, हमने कहा उत्तर भारत का है, नॉर्थ इंडिया का है। एक कथकली हो गया, कथकली कहाँ का है? केरल का है। मोहिनीअट्टम की बात करोगे तो ये भी है केरल का। भारतनाट्यम है तमिलनाडु का, ओडिशी है उड़ीसा का, मणिपुरी है मणिपुर का, और कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, और सतरिया है असम का। अब देखो ये तो हो गए शास्त्रीय नृत्य। शास्त्रीय भाषाएं भी होती हैं, वो कितनी होती है? वो 6 होती है। कौन कौन सी है? संस्कृत है, उड़िया है, कन्नड़ है, मलयालम है, तेलुगु है और तमिल है। तो यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा। हम बढ़ते हैं आगे।
अच्छा फिर बताइए, हाल ही में सीधे भुगतान पेज पर भुगतान करने के लिए भारत बिल पे ने जनवरी 2022 में क्लिक पे लॉन्च करने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो आंसर होगा मोबीक्विक। तो अभी फिनटेक फर्म है मोबीक्विक, जिसने अपने ग्राहकों के लिए क्लिक पे लॉन्च करने के लिए एनपीसीआई भारत बिल पे के साथ समझौता किया है। क्लिक पे ये एक टू स्टेप पेमेंट फीचर है, मतलब जो विक्रेता है जो बिल जनरेट कर रहा है वो बिल पे मैसेज यानी भुगतान के संदेश के साथ एक यूनिक पेमेंट लिंक जनरेट करता है और उसे ग्राहक को भेजता है। फिर ग्राहक क्या करेगा, जैसे ही उस लिंक पे क्लिक करेगा वो सीधे भुगतान पेज पर चला जाएगा, जहां वो आसानी से पेमेंट कर पाएगा। मोबीक्विक की बात करेंगे, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? गुरुग्राम में है और उसके सीईओ है बिपिन प्रीत सिंह। आपको याद होगा एनपीसीआई यानी कि national payment corporation of India ने अभी घर घर बिल भुगतान सेवा शुरू करने के लिए इंडिया पोस्ट पेमेंट Bank के साथ भी समझौता किया था। और अभी नवंबर की ही बात है, कोटक महिंद्रा Bank ने भी रुपे क्रेडिट कार्ड वीर इसको लॉन्च करने के लिए एनपीसीआई के साथ समझौता किया था। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे बताइए, हाल ही में इनइक्वलिटी किल्स नाम से जो रिपोर्ट है इसको किसने जारी किया? तो आंसर होगा ऑक्सफैम इंडिया ने। तो अभी ऑक्सफैम इंडिया ने ये इनइक्वलिटी किल्स नाम से एक रिपोर्ट को जारी किया है। तो ये रिपोर्ट क्या बताती है कि कैसे कुछ व्यक्तियों के पास धन जमा होता है और बाकी लोग कष्ट और गरीबी में रहते हैं। कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद दुनिया के एक प्रतिशत सबसे अमीर लोगों ने अपनी संपत्ति को दुगना कर लिया, जबकि 99% लोगों की जो इनकम है वो कम हो गई है। और इस रिपोर्ट में बताया गया कि इनइक्वलिटी यानी कि असमानता हर दिन कम से कम इक्कीस हजार लोगों की जान लेती है। इस रिपोर्ट में भारत को बहुत असमान देश के रूप में वर्णित किया गया। तो याद रखना, ये इनइक्वलिटी किल्स नाम की रिपोर्ट को किसने जारी किया? ऑक्सफैम इंडिया ने। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट को कौन जारी करता है, तो याद रखना इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ चुका है, यूपीएससी 2014 प्रीलिम्स में पूछा गया था। इसी तरह से आप मुझे बताओ, ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स जो रिपोर्ट है इसको कौन जारी करता है? ये प्रश्न भी यूपीएससी 2015 प्रीलिम्स में पूछा गया था। इसको जारी करता है वर्ल्ड Bank. चलो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए अभी वर्ल्ड Bank ने कौन सी रिपोर्ट को जारी करना बंद कर दिया। अगर आपसे पूछा जाए ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट को कौन जारी करता है, तो international food policy research institute. और world employment and social outlook report को इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ही वर्ल्ड स्पेशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट को भी जारी करता है। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा, फिर बताइए हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री तोशिकी कोफू का निधन हो गया? तो आंसर होगा जापान। तो जापान के पूर्व प्रधानमंत्री थे ये तोशिकी कोफू, इनका भी 91 ईयर की उम्र में निधन हो गया।
वे 1989 से 1991 तक जापान के प्रधानमंत्री थे। उन्हें 1991 में फारस की खाड़ी में समुद्री आत्मरक्षा बल भेजने के लिए जाना जाता है। अब बात जापान की है तो ये रहा मैप में जापान। देखो जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो है। यहीं पे बत्तीसवें समर ओलंपिक हुए थे, टोक्यो ओलंपिक 2020 जो कि हुए 2021 में थे। करेंसी क्या है? येन है। वर्तमान में इसके प्रधानमंत्री कौन है? फुमियो किशिदा। और इससे पहले वाले जो प्रधानमंत्री थे शिंजो अबे, याद रखना उनको हमने 2021 में पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया था। जापान की संसद को डाइट कहा जाता है। और बताओ सूर्योदय का देश, लैंड ऑफ राइजिंग सन किस किसे कहा जाता है? जापान को। अच्छा, जापान के साथ कौन कौन सी एक्सरसाइज करते हैं हम? धर्मा धर्मा गार्जियन करते हैं, जिमेक्स नाम की एक्सरसाइज करते हैं, शिनयू मैत्री करते हैं और सहयोग काजिन भी करते हैं। वैसे तो मालाबार एक्सरसाइज भी करते हैं, लेकिन उसमें केवल जापान ही नहीं होता, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया भी होता है, भारत तो होता ही है। क्वाड कंट्रीज इन्हीं को कहा जाता है, भारत, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और जापान। अच्छा, जापान का एक सुपर कंप्यूटर भी है फुगाकू, जो कि दुनिया का सबसे पावरफुल सुपर कंप्यूटर है। और फुगाकू से आपको याद आएगा फुकुओका पुरस्कार, ये हमने ये मिला है पी साईनाथ को। और आपको याद होगा जापान ने अकेलेपन के लिए पहले मंत्री को नियुक्त किया था, जिनका नाम है टेट सुशी शकामोटो। और जापान के एक व्यक्ति थे माकी काजी, इन्हें सुडोकू पहेली का निर्माता कहा जाता है, इनका भी निधन हो गया, तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में बिग बैश लीग में खेलने वाले पहले भारतीय पुरुष क्रिकेटर कौन बन गए? तो आंसर होगा उन्मुक्त चंद। तो अंडर 19 वर्ल्ड कप 2012 के विजेता कप्तान Unmukt Chand Big Bash League में खेलने वाले पहले भारतीय पुरुष क्रिकेटर बन गए हैं। उन्होंने अपना पहला Big Bash League match Hobart Hurricanes के खिलाफ खेला। अच्छा चलिए आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, बताइए दुनिया की सबसे उम्र दराज टेस्ट क्रिकेटर का भी निधन हो गया, उनका नाम क्या था? इलीन एश उनका नाम था, इंग्लैंड की थी ये। और अभी कल ही पढ़ा है हम लोगों ने। चलो आप बताओ किस देश के पूर्व क्रिकेटर क्लाइव लॉयड को नाइटहुड सम्मान मिला था? वेस्ट इंडीज के थे ये। और बताओ एक पारी में 10 विकेट लेने वाले तीसरे गेंदबाज कौन बने थे? एजाज पटेल, जो कि न्यूजीलैंड के हैं। अभी दिसंबर महीने के लिए ICC men's player of the month भी इनको चुना गया था। और अगर आपसे पूछा जाए विजय हजारे ट्रॉफी 2021-22 को किसने जीता? हिमाचल प्रदेश ने तमिलनाडु को हरा के। और विजय हजारे ट्रॉफी 2020-21 को किसने जीता था, जो कि पिछले साल स्टार्टिंग में हुआ था? मुंबई ने जीता उत्तर प्रदेश को हरा के। और सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी इसको जीता था तमिलनाडु ने कर्नाटक को हरा करके। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
अच्छा बताइए, जनवरी 2022 को किसने कोविड 19 वैक्सीन पर एक स्मारक डाक टिकट जारी किया? तो आंसर होगा मनसुख मांडविया, हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं ये। तो आपको याद होगा पिछले साल यानी कि 16 जनवरी 2021 को ही कोविड 19 का वैक्सीनेशन अभियान शुरू हुआ था और अभी 16 जनवरी 2022 को इसे पूरा एक साल हो गया। तो इसके एक साल पूरे होने पर कोविड 19 वैक्सीन पर एक डाक टिकट जारी किया गया। किसने किया? हमारे हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडविया ने। अच्छा, जो पहला टीका है वो किसे लगा था? एम्स के स्वच्छता कर्मी थे मनीष कुमार, उनको लगा था। और अगर आपसे पूछा जाए टीका उत्सव कब से कब तक मनाया गया था, तो 11 अप्रैल से 14 अप्रैल तक। 11 अप्रैल को ज्योतिबा फुले जी का जन्मदिन होता है और 14 अप्रैल को क्या था? बी आर अंबेडकर जी की जयंती थी। अच्छा, भारत में कोविड 19 के कौन कौन सी वैक्सीन है? तो कोवैक्सीन है जिसको बनाया था भारत बायोटेक ने, हैदराबाद की कंपनी है। कोविशील्ड को बनाया सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने, पुणे की है। जाइकोव डी, याद रखना डीएनए आधारित पहली वैक्सीन है ये, इसको बनाया जाइडस कैडिला ने। और अभी मैं आपसे पूछूं, ओमिक्रॉन की जांच करने के लिए स्वदेशी किट आया जिसका नाम है ओमिश्योर, और स्पुतनिक वी को किसने बनाया था? रशिया ने। चलो बताओ, 100% टीकाकरण यानी कि दोनों डोज वाला पहला यूनियन टेरिटरी कौन सा बना? अंडमान निकोबार। पहला राज्य बना था हिमाचल प्रदेश। पहला जिला बना था हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला, और पहला गांव बना था जम्मू कश्मीर का वेयान गांव। ध्यान रखना ये, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, विश्व आर्थिक मंच दावोस एजेंडा वर्चुअल इवेंट की थीम क्या है जिसे अभी जनवरी 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संबोधित किया था? तो आंसर होगा the state of the world. तो अभी 17 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने World Economic Forum Davos agenda virtual event को संबोधित किया। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ये 17 से लेकर 21 जनवरी तक अपनी वेबसाइट और सोशल मीडिया चैनलों पर इस कार्यक्रम की मेजबानी कर रहा है। तो थीम याद रखना, the state of the world रही इसकी थीम। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में नवी महिला राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 ये कहां पे शुरू हुई? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश में। तो अभी हिमाचल प्रदेश के काजा में नवी national women ice hockey championship शुरू हुई है और प्रदेश में पहली बार राष्ट्रीय स्तर पर आइस हॉकी प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। इस चैंपियनशिप का उद्घाटन किसने किया? राज्य के जो मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर, उन्होंने। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप जो कि जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में हुई थी, उसको किसने जीता था? आईटीबीपी ने लद्दाख को हरा करके। और अगर मैं आपसे पूछूं खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवा संस्करण कहां पे होगा 2022 में? ये भोपाल मध्य प्रदेश में होगा। और जो चौथा संस्करण है वो अभी फरवरी 2022 में होगा पंचकुला हरियाणा में। अच्छा, लेकिन यहाँ तो बात है हिमाचल प्रदेश की, तो ये रहा मैप में हिमाचल प्रदेश। देखो दो कैपिटल है, समर कैपिटल इसकी शिमला है, विंटर कैपिटल धर्मशाला है। मुख्यमंत्री आपने कहा जयराम ठाकुर हैं और गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर। अभी आपको याद होगा हिमाचल प्रदेश की राज्य पुलिस को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड भी मिला था और ये अवार्ड पाने वाली ये भारत की आठवीं राज्य पुलिस बनी थी। अभी हिमाचल प्रदेश की चंबा, चप्पल और लाहौल के बने हुए मोजे व दस्तानों को जीआई टैग भी मिला था। और दुनिया का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? हिमाचल प्रदेश के काजा में ही। और बुनकर सेवा और डिजाइन संसाधन केंद्र कहाँ पे खुला? हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में। कुल्लू से याद आएगा, देश में पहली बार मॉन्क फ्रूट की खेती कहाँ पे शुरू हुई? हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में। और खेती से याद आएगा, दालचीनी की संगठित खेती शुरू करने वाला पहला राज्य बना कौन? हिमाचल प्रदेश। उसके अलावा भारत में पहली बार हींग की खेती ये कहाँ पे हुई? हिमाचल प्रदेश के लाहौल घाटी में। और ई कैबिनेट प्रणाली लागू करने वाला देश का पहला राज्य भी हिमाचल प्रदेश ही है। अभी हमने पढ़ा था कि विजय हजारे ट्रॉफी 2021-22 को किसने जीता? हिमाचल प्रदेश ने जीता, तमिलनाडु को हरा के। देश का पहला स्की पार्क कहाँ पे बनेगा? हिमाचल प्रदेश के शिमला में। 100% घरों में एलपीजी कनेक्शन वाला पहला राज्य आपका हिमाचल प्रदेश ही है। और हिमाचल प्रदेश में जो रोहतांग टनल है उसका नाम बदलकर अटल जी के नाम पर रख दिया गया। रोहतांग टनल की लंबाई है 9.02 किलोमीटर। तो ये सारे पॉइंट ध्यान रखना, बढ़ते आगे। बताइए हाल ही में किसने ओपन डेटा वीक शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा आवास और शहरी कार्य मंत्रालय ने। तो अभी आवास और शहरी कार्य मंत्रालय ने ओपन डेटा को अपनाने को प्रोत्साहित करने और भारत के शहरी पारिस्थितिकी तंत्र में नवाचार यानी कि इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए ओपन डेटा वीक शुरू करने की घोषणा की है। यह भी 17 से 21 जनवरी 2022 के बीच में आयोजित किया जा रहा है और इसमें सभी 100 स्मार्ट शहर हिस्सा ले रहे हैं। वहां वे स्मार्ट शहर ओपन डेटा पोर्टल पर हाई क्वालिटी वाले डेटा सेट और डेटा ब्लॉक प्रकाशित करेंगे। अच्छा, हमारे housing and urban affairs minister कौन है? हरदीप सिंह पुरी है और इन्हीं के पास पेट्रोलियम एंड गैस मंत्रालय भी है। बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति इब्राहिम बाउबकर कीता का निधन हो गया? तो आंसर होगा माली। अफ्रीकी देश है माली, जिसके पूर्व राष्ट्रपति थे ये इब्राहिम बाउबकर कीता, इनका निधन हो गया। इन्होंने सितंबर 2013 से लगभग सात साल तक शासन किया था। ये वैसे 1994 से 2000 तक देश के प्रधानमंत्री भी रह चुके थे, लेकिन अभी इनका निधन हो गया। माली की बात है तो ये रहा मैप में माली, कैपिटल इसकी बमाको है, करेंसी होती है वेस्ट अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक और प्रेसिडेंट वर्तमान में कौन है? आसिमी गोइटा। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 16 जनवरी को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर सेशन अच्छा लगा है तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर किया कीजिए। ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।